Hello students, polytechnic Libre learning में आप सभी का स्वागत है। तो dear students, India skills competition 2023 के नाम से देश का सबसे बड़ा स्किल कंपटीशन आयोजित होने जा रहा है। या हम दूसरे शब्दों में कहें तो देश की सबसे बड़ी कौशल प्रतियोगिता आयोजित होने जा रही है। तो ये जो कौशल प्रतियोगिता है, इसके लिए AICTE की तरफ से चाहे वो बी बीटेक के स्टूडेंट्स हो, चाहे वो पॉलीटेक्निक डिप्लोमा हो, सभी को एक लेटर और एक ड्राफ्ट करके भेजा गया है कि अपने यहाँ के जो स्टूडेंट्स हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्या करना है, मोटिवेट करना है, ताकि वो इस कंपटीशन में प्रतिभाग कर सकें और उसमें अपना टैलेंट दिखा सकें। वो जो टैलेंट आप दिखाएंगे वो नेशनल और अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर यानी इंटरनेशनल लेवल तक मान होगा। तो वहां पर आपको स्टेट लेवल पर होगी प्रतियोगिता, प्री नेशनल लेवल पर, फिर नेशनल लेवल पर यदि आप विनर बनते हैं तो इंटरनेशनल लेवल में हो सकता है आपको फ्रांस जाने का भी इसमें मौका मिले। तो इसमें सारी चीजें हम जल्दी से देख लेते हैं कि किन किन फील्ड्स में आप स्किल दिखा सकते हैं। इसको आप जान, पूरी जो प्रोसेस है उसको जरूर देखिए। उसके पहले मैं आपको बता देता हूँ इसकी टाइमलाइन क्या है। तो ये देखिए, registration for India skills 2023 इसकी वेबसाइट है, अभी मैं बताऊंगा। उसके माध्यम से आपको अपना रजिस्ट्रेशन करना है। रजिस्ट्रेशन के लिए जो उन्होंने निर्धारित किया है अक्टूबर और नवंबर 2023 का जो महीना है। उसके बाद प्री स्क्रीनिंग होगी कंपटीशन मैनेजमेंट सिस्टम के द्वारा। उसके बाद दिसंबर से जनवरी दो, दिसंबर 2023 से जनवरी 2024 में आपकी डिस्ट्रिक्ट या स्टेट लेवल कॉम्पिटिशन्स आपके होंगे। उसके बाद आपको ट्रेंड किया जाएगा, आपको ट्रेनिंग दी जाएगी। फिर जनवरी 2024 में प्री नेशनल होगा। उसके बाद फिर जो विनर होंगे उनको ट्रेनिंग दी जाएगी और जनवरी या फरवरी 24 में एक नेशनल कंपटीशन होगा, उसमें जो निकल करके आएंगे उनकी इंटेंसिव ट्रेनिंग कराई जाएगी। और सितंबर 2024 में वर्ल्ड स्किल्स लियोन फ्रांस में होगा, जिसमें जाने का, अपनी स्किल को दिखाने का आपको मौका मिलेगा। तो ये एक बहुत बड़ा अवसर है। बहुत सारे स्टूडेंट्स कहते हैं जो हमारे युवा वर्ग हैं, विशेष तौर से 21 साल उनकी उम्र है, 18 साल, 17, मतलब एक मैक्सिमम एज लिमिट है, उसमें मैं अभी बताऊंगा। लेकिन जो युवा वर्ग है वो अपनी स्किल को दिखा सकते हैं। बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है। कई बार स्टूडेंट कहते हैं हमारे अंदर टैलेंट है लेकिन कोई प्लेटफॉर्म नहीं मिल पा रहा है, तो वो ये प्लेटफॉर्म उनके लिए महत्वपूर्ण है कि सिर्फ देश स्तर पर नहीं आपको तो रिवार्ड मिलेंगे, आपको रिकॉग्निशन, पहचान मिलेगी, इंडस्ट्री बेस्ड फिर आपको बहुत अधिक आपको विकसित होने का मौका मिलेगा, लेकिन इंटर अंतरराष्ट्रीय यानी इंटरनेशनल लेवल पर भी आपको पहचान बनाने का अवसर इसमें मिल रहा है। अप्लाई कहाँ करना है, स्किल इंडिया डिजिटल ये वेबसाइट है, अभी मैं बताऊंगा, उसके अकॉर्डिंग करना है आपको। Who can apply, Indian youth हो, मतलब भारतीय नागरिक हो, और एज के हिसाब से इसमें एज लिमिट है, ज्यादा यंग लोगों को इसमें ज्यादा प्रोत्साहन दिया जा रहा है, तो वो आपको देखना पड़ेगा। तो उसके अकॉर्डिंग आप अपनी स्किल में प्रतिभाग कर सकते हैं। तो इसके जो कौन से इसके जो मुख्य बिंदु है, एक तो देश का सबसे बड़ा स्किल कंपटीशन है, इसमें आपको अपनी स्किल दिखाने का मौका मिलेगा, जो भी आप संबंधित फील्ड है वो मैं दिखाऊंगा कौन कौन सी फील्ड है। उसके बाद कंटिन्यूअस आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि जो स्किल आप दिखा रहे हो उसको अप स्किल किया जाए इंडस्ट्री सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट्स के द्वारा। आपको नेशनल लेवल पर पहचान मिलेगी, रिवार्ड मिलेंगे, रिकॉग्निशन होगा आपका। उसके बाद इंटेंसिव इंडस्ट्री ओरिएंटेड ट्रेनिंग, आपकी बहुत गहन आपको इंडस्ट्रियल ओरिएंटेड ट्रेनिंग कराई जाएगी जो भी नेशनल लेवल के कंपटीशन के विनर्स होंगे। उसके बाद जो विनर्स निकल करके आएंगे उनको देश को प्रेजेंट करने, रिप्रेजेंट करने का मौका मिलेगा वर्ल्ड स्किल्स कंपटीशन में, जो कि लियोन फ्रांस में आयोजित होगा। आपको यदि सक्सेसफुल आप यहाँ पे नेशनल लेवल पर उसको कम्पीट करते हैं, निकल करके आते हैं सिलेक्शन राउंड्स में, तब आपको फ्रांस जाने का भी मौका इसमें मिलेगा। तो इसमें देख लेते हैं लिस्ट ऑफ स्किल्स और एलिजिबिलिटी क्या है। ये सेक्टर दिया है, उसके बाद स्किल का नाम और number of competitors to register. कुछ ऐसे हैं जिसमें इंडिविजुअल यानी एक ही स्टूडेंट प्रतिभाग कर सकता है, कुछ ऐसे हैं जिसमें दो लोगों की टीम बन सकती है और बहुत एक आध ऐसे भी हैं जिसमें तीन लोगों की टीम बन सकती है। तो पहला सेक्टर है कंस्ट्रक्शन एंड बिल्डिंग टेक्नोलॉजी का। उसमें देखिए इसके लिए है सारी wall and floor tiling, plumbing and heating, electrical installation, brick lay brick laying, plaster plastering and dry wall systems, painting and decorating, cabinet making, joinery, carpentry, refrigeration and air conditioning, concrete construction work, digital construction, ये सारे होंगे। सब में एक एक का है, खाली ये कंक्रीट कंस्ट्रक्शन वर्क में दो की एक टीम बनेगी जो प्रतिभाग कर सकते हैं। एज अगर आप देखें इनमें सब में बॉर्न ऑन और आफ्टर, या तो इस तिथि को या फिर इसके बाद आप ए, की जो डेट ऑफ बर्थ है वो होनी चाहिए एक जनवरी 2002 के, सिर्फ लास्ट वाले को छोड़कर। लास्ट वाले के लिए जो डिजिटल कंस्ट्रक्शन है इसके लिए एक जनवरी 1999 या फिर उसके बाद की डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। तो आप देख लीजिए इसमें युवा वर्ग को चूंकि मौका दिया जा रहा है इसलिए इसमें एज का इसमें रिस्ट्रिक्शन है। उसके बाद सेकंड है क्रिएटिव आर्ट्स एंड फैशन का, इसमें jewellery, floristry, fashion technology, graphic design technology, visual merchandising, three D digital game art, सब एक एक इसमें इंडिविजुअल आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। इसमें आप देख पा रहे हैं कि एक जनवरी 2002 या फिर उसके बाद की डीओबी होना चाहिए। अगला है सेक्टर का इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, इसमें information network cabling, IT software solution for business, web technologies, cloud computing, cyber security, mobile application development, इसमें सब में एक एक प्रतिभाग कर सकते हैं। साइबर सिक्योरिटी में दो स्टूडेंट की टीम के रूप में आप प्रतिभाग कर सकते हैं और इसके लिए जो डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए फर्स्ट जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे या उसके बाद की होना चाहिए। और इस तरह क्लाउड कंप्यूटिंग में भी फर्स्ट जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे का, और इसमें जो इंफॉर्मेशन नेटवर्क केबलिंग है इसमें फर्स्ट जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे, बाकी में दो हज़ार, फर्स्ट जनवरी दो हज़ार दो इसमें ली गई है। तो इसको अच्छे से देख लीजिए, ये सारे डॉक्यूमेंट्स मैं आपको शेयर भी कर दूंगा। पॉलिटेक्निक लिब्रे लर्निंग के नाम से जो ग्रुप बना है और जो व्हाट्सअप चैनल मैंने बनाया है उस पर भी मैं शेयर कर दूंगा, तो आप इसको देख सकते हैं। उसके बाद मैन्युफैक्चरिंग एंड engineering technology में आ जाए तो मैकाट्रॉनिक्स है, टू टू इसमें टीम प्रतिभाग कर सकते हैं फर्स्ट जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे।
या उसके बाद की डीओबी हो। उसके बाद मैकेनिकल इंजीनियरिंग कैड एक के लिए सीएनसी टर्निंग एक ही प्रतिभाग कर सकते हैं, सीएनसी मिलिंग एक, वेल्डिंग एक, इलेक्ट्रॉनिक्स एक, इंडस्ट्रियल कंट्रोल एक, ऑटोनोमस मोबाइल रोबोटिक्स दो की टीम इसमें प्रतिभाग कर सकती है। डेट ऑफ बर्थ आप सब देख रहे हैं, ज्यादातर की 1 जनवरी 2002 है, कुछ की 1 जनवरी 1999 या उसके बाद की है। केमिकल लैब और technology, autonomous mobile robotics, water technology, industrial design technology, renewable energy, robot systems integration, industry 4.0, manufacturing team challenge, additive manufacturing. इसमें देखिए मैन्युफैक्चरिंग टीम चैलेंज में 3 की टीम प्रतिभाग कर सकती है, यानी एक टीम में 3 हो सकते हैं। इंडस्ट्री 4.0 में 2 हो सकते हैं, रोबोटिक रोबोट सिस्टम इंटीग्रेशन में 2 टीम स्किल हो सकती है। तो इस तरीके से आप प्रतिभाग कर सकते हैं। डेट आप देख सकते हैं नीचे वाले, इसमें देखिए 1 जनवरी 1999 भी है और ज़्यादातर में 1 जनवरी 2002 है या उसके बाद की हो। इसके अलावा सोशल एंड पर्सनल सर्विसेज में हेयर ड्रेसिंग, ब्यूटी थेरेपी और इसके अलावा confectionery, cooking, restaurant service, health and social care, bakery, hotel reception, ये सब इसमें आ जाएंगे और एक एक प्रतिभाग कर सकते हैं। सब में इसमें 1 जनवरी 2002 या उसके बाद का है। उसके बाद है ट्रांसपोर्टेशन एंड लॉजिस्टिक्स, इसमें ऑटो और बॉडी रिपेयर है, ऑटोमोबाइल टेक्नोलॉजी है, कार पेंटिंग है, लॉजिस्टिक एंड फ्रेट फॉरवर्डिंग, सब में एक एक प्रतिभाग कर सकते हैं। 1 जनवरी 2002 या उसके बाद की डीओबी होना चाहिए। एग्जीबिशन स्किल्स ये उसका हिस्सा नहीं है तो इसमें, लेकिन फिर भी आप इसमें शामिल हो सकते हैं, प्रतिभाग कर सकते हैं, लेकिन ये उसका हिस्सा नहीं है, नीचे लिखा हुआ है। वर्ल्ड स्किल्स कंपटीशन का ये पार्ट नहीं है, इसलिए स्टार हैज लगा हुआ है। शू मेकिंग है, garment and leather accessories making, textile design, yoga, costume design, prosthetic and makeup, A R V R, virtual reality इसको कहते हैं, और या फिर augmented reality, drone film making, ये सारे आ जाएंगे। तो इसमें 1 जनवरी 1999 और उसके बाद की इसमें डीओबी आपकी होनी चाहिए। ये देखिए लिखा है team skills of 2 competitors, इसमें ये सारे जो 2 कॉम्पिटिटर्स प्रतिभाग कर सकते हैं ये सारे लिखे हैं। 3 के लिए ये लिखी हुई हैं और एक ये जो बना था मैंने आपसे बताया था एग्जीबिशन स्किल्स, ये इसका पार्ट नहीं है वर्ल्ड स्किल्स कंपटीशन का। तो इसमें जो आप प्रतिभाग करेंगे तो वो आप आपको देश लेवल पर होगा, लेकिन वर्ल्ड लेवल पर इसको मान्यता नहीं है, तो आप लेकिन प्रतिभाग फिर भी कर सकते हैं। अब इसके अलावा पूरा प्रोसेस रजिस्ट्रेशन का मैं जल्दी से आपको बता देता हूं, उस हिसाब से आप रजिस्ट्रेशन कर लीजिए और अपने साथियों को भी प्रोत्साहित जरूर करिए। तो सबसे पहले आपको क्या करना है रजिस्ट्रेशन करने के लिए, skill India digital dot G O V dot in, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का पोर्टल है, इस पर आपको विजिट करना है, या इस पीडीएफ में भी इस पर जैसे क्लिक करेंगे वेबसाइट खुल जाएगी कुछ इस तरह की। तो यहाँ पे टॉप में देखेंगे तो एक रजिस्टर करके लिखा होगा, या फिर मोबाइल में करेंगे तो तीन क्षैतिज लाइन बनी होगी, उस पर क्लिक करेंगे तो रजिस्टर, रजिस्टर और लॉगिन का ऑप्शन आएगा, तो आप रजिस्टर पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही रजिस्टर करेंगे तो उसमें रजिस्टर पर क्लिक करेंगे तो लर्नर के लिए आएगा, पार्टनर के लिए, तो आपको लर्नर वाले में आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही लर्नर वाले में क्लिक करेंगे तो आपका मोबाइल नंबर मांगेगा, तो अपना 10 डिजिट का मोबाइल नंबर डाल दीजिए, कंटिन्यू कर दीजिए। जैसे ही कंटिन्यू करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उसको आप भर दीजिए और उसके बाद फिर अपना एक, एक पासवर्ड बना लीजिए। पासवर्ड आपका सिर्फ डिजिट हो जा हो सकता है, चार डिजिट का कुछ भी, जैसे वन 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 चार बार ले लीजिए या टू वन थ्री वन, इस तरीके का आपको पासवर्ड सेट कर लेना है। उसके बाद आपको बारह डिजिट का आधार नंबर भरना है, आधार भर दीजिए, फिर दोबारा भर दीजिए, एग्री करके फिर जनरेट ओटीपी, आपके जो आधार से आपका लिंक मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको भरनी पड़ेगी। तो जैसे ही आप वेरीफाई करेंगे, click verify validate my Aadhaar details, तो यहाँ पर इस तरीके से ओटीपी आएगा, उसको भर करके आप वेरीफाई कर दीजिए। तो ये जब प्रोसेस आप आगे बढ़ेंगे तो उसके बाद और डैशबोर्ड आपको लेफ्ट साइड पर मेनू दिखेंगे, यहाँ पे देखिए दिखेगा IndiaSkills 2023, इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो वो सारे आपके खुल के आ जाएंगे और फॉर्म आपको पूरा डिटेल आएगा, जैसे पर्सनल डिटेल्स है, उसके बाद आपका एड्रेस डिटेल्स है और सारी चीज़ें क्वालिफिकेशन से रिलेटेड डिटेल्स है, वो सारे आपको मिल जाएंगे। सब भर करके आपको क्या करना है, सबमिट पर बटन क्लिक कर देना है। नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाएंगे, सब फिल हो जाएगा। उसके बाद सबमिट बटन आएगा, सबमिट पर क्लिक कर दीजिए, आपका सबमिट हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, आपका फाइनल सबमिट कर सकते हैं। आप खुद प्रतिभाग कीजिए, टीम के रूप में यदि आप प्रतिभाग कर रहे हैं, दो या तीन लोगों की टीम है तो उनको मिल करके उसको अप्लाई कर दीजिए, अपने दोस्तों को, जानकारों को। मैंने सारे आपको डोमेन बता दिए जो स्किल्स हैं कौन कौन सी हैं। कोई भी स्टूडेंट हो, एज का बस क्राइटेरिया है इसमें, मुझे लग रहा है क्वालिफिकेशन का भी कोई क्राइटेरिया नहीं है। अगर कोई भी अपनी स्किल दिखा सकता है तो उसको जरूर इसमें प्रतिभाग करना चाहिए, क्योंकि स्किल दिखाने का इससे अच्छा प्लेटफॉर्म आपके लिए नहीं मिलेगा। तो ये था आपके लिए महत्वपूर्ण अपडेट जो AICTE की तरफ से लेटर है, मैं उसको शेयर कर दूंगा। ये दोनों डॉक्यूमेंट्स इसमें हैं, उसको और पढ़ लीजिए और अच्छे से समझिए ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज मिल सके। उसको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ AICTE के लेटर को, तो उसी में ये दोनों की लिंक भी दी गई है, दोनों डॉक्यूमेंट्स आपको मिल जाएंगे। उसको अच्छे से पढ़ के जल्दी से जल्दी अप्लाई कर दीजिए, क्योंकि समय हमारे पास बहुत कम है। अक्टूबर नवंबर ही निर्धारित है रजिस्ट्रेशन के लिए, तो रजिस्ट्रेशन कभी भी बंद हो सकता है इसके पश्चात। तो ये था महत्वपूर्ण अपडेट आप सभी के लिए। मेरी आपको शुभकामनाएं हैं कि आप इसमें प्रतिभाग करें और नेशनल लेवल पर नहीं बल्कि इंटरनेशनल लेवल पर भी आपका नाम निकल करके आए और सभी इससे सीख लेंगे, आपको फॉलो करेंगे। यही मेरी शुभकामनाएं हैं। इन्हीं के साथ, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मैं आज की इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूं। Thank you very much. आप सभी का दिन शुभ हो।